Current affairs के अंतर्गत जो आप सभी का अगला टॉपिक है, देखिए अभी गवर्नमेंट एक बहुत ही शानदार और नई स्कीम लेकर के आई है और ये लेकर आई है जो सरकारी कर्मचारी हैं, एकीकृत पेंशन योजना, यूनिफाइड पेंशन स्कीम। इसको केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा अभी अप्रूवल दे दिया गया है। हमारी जो केंद्र सरकार है, जितने भी केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं, यहाँ पे बात हो रही है सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय हैं, है ना, उनकी वृद्धावस्था में सुरक्षा के लिए। वृद्धावस्था मतलब बहुत सारे देखिए अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग रिटायरमेंट है। जैसे डिफेंस में जल्दी रिटायरमेंट हो जाता है, अर्ली रिटायरमेंट का कॉन्सेप्ट है वहाँ पे। डिफेंस सेक्टर में सत्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल के बाद रिटायर हो जाता है डिफेंस सेक्टर में, ठीक है। जो बड़े रैंक, ऑफिसर रैंक होती हैं, थोड़ा सा वहाँ पे ज़्यादा समय दिया जाता है। लेकिन आमतौर पे देखिए जो काफ़ी सर्विसेज हैं साठ साल के बाद रिटायरमेंट है, कई जगहों पे पैंसठ साल के बाद भी रिटायरमेंट है, तो वो अलग अलग है। तो केंद्र सरकार ने अपने केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए जो उनकी इनकम सिक्योरिटी है कि बुढ़ापे का सहारा क्या है, पैसा। बुढ़ापे के सहारे आप लोग भी हैं अपने माता पिता के, लेकिन बुढ़ापे का एक बहुत बड़ा सहारा पैसा भी बनता है जीवन में, बहुत बड़ा बनता है। आज के टाइम पे पैसे का बहुत बड़ा रोल हो चुका है लाइफ स्टाइल और हर चीज को यदि आपको, क्योंकि हर जगह पैसा ही काम आ रहा है, ठीक है। तो वृद्धावस्था में आय सुरक्षा को प्रदान करने के लिए सरकार ने अभी यूपीएस स्कीम चालू की है। यूपीएस, पहले एनपीएस थी, यूपीएस है, अभी भी एनपीएस भी है, लेकिन आप स्विच करा सकते हैं, जो सेंट्रल एम्प्लॉय हैं वो सारे स्विच कर सकते हैं, यूपीएस में आ सकते हैं, ठीक है। तो इसमें लगभग तेईस लाख कर्मचारियों को लाभ प्राप्त होगा। और वर्तमान में जो पेंशन योजना चल रही है उसका नाम है राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली, नेशनल पेंशन स्कीम चल रही है, जिसको हम बोलते हैं एनपीएस। यूपीएस से एनपीएस में स्विच कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। एक बार ही ऑप्शन रहेगा, आप वन टाइम ऑप्शन है आपके पास कि आप यूपीएस से एनपीएस में स्विच कर जाएं। राज्यों को भी सरकार ने कहा है कि आप भी यूपीएस की तरह अपना एक फ्रेमवर्क लेकर के आइए। राज्य सरकार के जो कर्मचारी हैं वो भी जो है यूपीएस के ढांचे में यूपीएस फ्रेमवर्क के तरह उनको भी विकल्प दिया गया है। तो 24 अगस्त 2024 को सभी कर्मचारियों के लिए यूपीएस की मंजूरी प्रदान करने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य बन गया है। तो यूपीएस मतलब राज्य भी एडॉप्ट कर सकते हैं वो चाहें तो। तो अभी महाराष्ट्र ने एडॉप्ट कर लिया है, ये भी ध्यान रखिएगा। यूपीएस को लागू करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? महाराष्ट्र। अब देखिए ये स्कीम है क्या एक्चुअल में, आप समझने की कोशिश करिए। अभी पेंशन स्कीम को लेकर जो एनपीएस है, एनपीएस को लेकर काफी सारा मतलब जो है संशय है, बहुत सारी दुविधाएं हैं। तो अभी सरकार जो है यूपीएस लेकर आई है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम लेकर आई है। 24 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा एकीकृत पेंशन योजना को मंजूरी प्रदान की गई, ठीक है। ये योजना लागू कब से होगी? 1 अप्रैल 2025 से, अगले फाइनेंशियल ईयर से स्टार्ट होगी है।
एक अप्रैल 2025 से ये योजना आपकी प्रारंभ होगी। अब इसकी विशेषता क्या है, ध्यान से समझने की कोशिश करिए। जो भी केंद्रीय कर्मचारी हैं, यदि वो सेवानिवृत्त होंगे तो सेवानिवृत्त होने के बाद जो उनकी अंतिम साल, अंतिम मतलब जो मतलब अंतिम 12 महीने थे, उसमें जो उनका औसत वेतन था, एवरेज बेसिक पे था, उसका 50% के समतुल्य राशि का पेंशन प्राप्त होगा। वो बेसिक पेंशन उनकी होगी। बाद में अनाउंस वगैरह बहुत सारे ऐड कर दिया था, फिर से ध्यान से सुनिएगा। अच्छा, क्या 50% पेंशन सबको मिलती है? बिल्कुल नहीं मिलती। सबको 50% पेंशन नहीं मिलती है। 50% पेंशन उन्हीं को मिलती है जो 25 वर्षों तक की सेवा की हो जिन्होंने। मतलब यूपीएस में यह कहा गया है कि जो भी 25 वर्ष तक सेवा करेगा, सर्विस में रहेगा 25 वर्ष तक, उसको हम क्या करेंगे, जो उसके सर्विस के अंतिम 12 महीने होंगे, उस 12 महीने के आसपास जितना भी आपका क्या होगा, वेतन होगा, उस औसत वेतन का, औसत वेतन से हम क्या निकाल पाएंगे, पेंशन निकालेंगे, उसी से हम पेंशन बना देंगे। ठीक है, तो 50% पेंशन उन्हीं को मिलेगा जिन्होंने 50 वर्ष तक, अब जिन्होंने पच्चीस, माफ करेगा, 25 वर्ष तक सेवा दी है, जिन्होंने 25 वर्ष से कम सेवा दी है उनको थोड़ा सा अनुपातिक तौर पे कम पेंशन दिया जाएगा। ठीक है, तो देखिए टोटल जो वेतन होगा अंतिम 12 महीने में, उसी से 50% पेंशन बनाया जाएगा यदि 25 वर्ष तक की अवधि है उसकी, और यदि 25 से कम है तो आपका जो है यूपीएस के तहत, तो ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है, स्पष्ट है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। यूपीएस को अपनाने वाला महाराष्ट्र पहला बना है। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखिएगा, पेंशन केवल उसी कर्मचारी को मिलेगी जिसकी सर्विस 10 साल होगी, न्यूनतम 10 साल। जिनकी सर्विस न्यूनतम 10 साल तक होगी उन्हीं को यूपीएस के तहत रखा जाएगा, यूपीएस के तहत माना जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर, स्पष्ट है। एक चीज और है, पारिवारिक पेंशन। पारिवारिक पेंशन में क्या होता है, मान लीजिए कोई केंद्रीय कर्मचारी है, वो खत्म हो गए, ठीक है, तो जो भी उनको पेंशन मिल रही है उस पेंशन का 60% के समतुल्य राशि, मतलब टोटल पेंशन का 60, देखिए कर्मचारी को क्या मिल रहा है, टोटल वेतन का 50%। वेतन मान लो पच्चीस हजार रुपए औसत है तो आपका कितना पेंशन बनेगा, साढ़े बारह हजार रुपए। ठीक है, फिर बाद में अनाउंस वगैरह उसमें बहुत सारी चीजें ऐड होंगी। यदि कर्मचारी का निधन हो जाता है, कर्मचारी का निधन हो जाता है तो उसका 60% जो पेंशन होगा उसको पारिवारिक पेंशन के तौर पे रखा जाएगा। एश्योर्ड फैमिली पेंशन यानी सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन भी प्रदान की जाएगी परिवार को। ठीक है, और पेंशन किसको मिलेगी, जो 10 साल तक सेवा दे चुका होगा। 10 साल तक सेवा यदि नहीं दी है, 10 साल के बाद ही उसको सेवा मिलेगी, वो पेंशन मिलेगी। एक चीज और ध्यान रखिएगा, दस साल की यदि सेवा दे चुका है तो सेवानिवृत्ति के बाद कम से कम दस हजार रुपए प्रति माह का पेंशन तो प्राप्त ही होगा मिनिमम। जैसे कम भी बन रहा होगा, कम नहीं मिलेगा, दस हजार रुपए न्यूनतम रखा गया है इसमें, ठीक है। तो इसमें सुनिश्चित पेंशन रखी गई है, सुनिश्चित पारिवारिक पेंशन रखी गई है, निधन के बाद साठ परसेंट टोटल पेंशन का, ठीक है। और इसमें जो महंगाई बढ़ेगी, इन्फ्लेशन इंडेक्स होगा, वो भी लागू होगा। जैसे आप देख रहे हैं चार पाँच छः परसेंट, छः से सात परसेंट के बीच में महंगाई बढ़ती है, तो इन्फ्लेशन के आधार पे भी पेंशन का भी आकार बढ़ाते जाएंगे। ये भी सरकार जो है पूरा प्रयास कर रही है, ठीक है। और इसके तहत ग्रेचुटी भी मिलेगी, एक मुफ्त राशि भी सरकार देगी, एक मुफ्त राशि भी मिलती है रिटायरमेंट के बाद, सरकार जो है एक मुफ्त राशि भी देती है। तो आप ओवरऑल समझिए कि इसीलिए सरकारी सर्विसेज की तरफ सब जाना चाहते हैं। आप लोगों के जो तैयारी करने का ड्रिवन पॉइंट है, आप ये सब चीज़ों को लेकर आकर्षित होते हैं। तो यूनिफाइड पेंशन स्कीम एक इंपॉर्टेंट स्कीम है जो कि केंद्रीय कर्मचारियों की पेंशन को लेकर के एक बहुत बड़ा परिणाम है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। सर क्या पेंशन का टाइम इंक्रीज होगा? मैं समझ नहीं पा रहा हूं क्या कहना चाहिए। अरे राजेश तिवारी जी, आप थोड़ा सा चीज़ों को ध्यान को पढ़ने की तरफ रहा करिए। मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, गवर्नमेंट करी सुनिश्चित पेंशन योजना होगी। यदि किसी की पेंशन बहुत कम बन रही है तो कम से कम न्यूनतम यदि 10 साल की सेवा कर चुका है तो दस हजार रुपए प्रति माह की सुनिश्चित पेंशन भी प्रदान की जाएगी। ये एक, ये एक गारंटी है, ठीक है। किसी का जीवन, किसी की पेंशन लाख रुपए भी बनेगी भाई, है ना। जॉब के हिसाब से आपकी जॉब, अब तो सरकारी सर्विसेज में बहुत पैसा है, सातवां वेतन आयोग लग चुका है, आठवां लगने वाला है, आठवां वेतन आयोग भी आने वाला है, ठीक है। हर दस साल में एक वेतन आयोग लगता है, दो हज़ार छब्बीस में शायद आठवां लग जाएगा, अभी सातवां तो दो हज़ार सोलह में लगा था, ठीक है। तो यूनिफाइड पेंशन स्कीम के अलावा एक और current affairs में इंपॉर्टेंट चीज है, हम्म एक ये बहुत महत्वपूर्ण योजना सरकार लेकर आई है और यदि इसकी जानकारी आप लोगों को नहीं है तो ये जानकारी मैं आप लोगों को दे रहा हूं। एनपीएस वात्सल्य लेकर के भी गवर्नमेंट आई है। एनपीएस वात्सल्य ये क्या है? एनपीएस वात्सल्य, एनपीएस वात्सल्य है उनके लिए जो अवयस्क हैं, अवयस्क है, है ना, 18 साल से कम उम्र है, 18 साल से जिनकी कम, कम उम्र है उन सभी अवयस्क नागरिकों के लिए गवर्नमेंट एनपीएस वात्सल्य लेकर आई है। और इसमें कम से कम न्यूनतम एक हजार रुपए, न्यूनतम एक हजार रुपए का अंशदान है, अधिकतम कितना भी कर सकते हैं। और ये कौन करेगा? माता पिता और अभिभावक करेंगे।
माता पिता अभिभावक, बच्चे के जीवन को सिक्योर करने के लिए एनपीएस वात्सल्य योजना। हमारी जो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा केंद्रीय बजट 2024-25 में अवयस्कों के लिए नई पेंशन योजना वात्सल्य की घोषणा की गई थी। ये मैंने आपको बजट वाले चैप्टर में पढ़ाया भी है कि अवयस्कों के लिए सरकार एनपीएस वात्सल्य लेकर आएगी। तो ये योजना आ चुकी है आपकी और ये अंशदान आधारित पेंशन योजना है, ठीक है, अंशदान आधारित पेंशन योजना है। 18 वर्ष से कम आयु के सभी अवयस्क नागरिक इस योजना के लिए पात्र होंगे। न्यूनतम एक हजार रुपए, अधिकतम कितना भी दे सकते हैं। माता पिता और अभिभावक पैसा देंगे, उन्हीं के द्वारा अंशदान किया जाएगा, बच्चा तो कमा नहीं रहा अभी, ठीक है। और जब बच्चा वयस्क हो जाएगा तो उसको, उस खाते को हम क्या बदल देंगे, सामान्य एनपीएस में उसको बदल दिया जाएगा, ठीक है। तो 18 सितंबर 2024 को वित्त मंत्री ने नई दिल्ली में एनपीएस वात्सल्य को लॉन्च किया है, ठीक है। एनपीएस वात्सल्य, वात्सल्य सबको क्लियर है, सबको स्पष्ट है। एनपीएस वात्सल्य अवयस्कों के लिए है, एक हजार रुपए माता पिता, ये सारी बातें आपको याद रखनी है, किसी को ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, बहुत सामान्य सा है, बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखिएगा। हाँ, डिफेंस वाले हों चाहे जो भी हों, सभी के लिए यूपीएस योजना लाई गई है। यूनिफाइड जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयमेंट है, एम्प्लॉय हैं, सभी के लिए एकीकृत पेंशन योजना लेकर सरकार लेकर आई है, ठीक है। चलिए, तो एनपीएस वात्सल्य मैंने आपको बता दिया। एनपीएस वात्सल्य किसके लिए है? बच्चों के लिए। जैसे आप देख रहे हैं ना, छोटी सी बच्ची है, एनपीएस वात्सल्य का जो है। अगला चलते हैं, अगली खबर आपकी उत्तराखंड से जुड़ी हुई है। उत्तराखंड आपको पता है इको फ्रेंडली स्टेट की तरफ आगे बढ़ रहा है और उत्तराखंड में डेवलपमेंट बहुत तेजी से चल रहा है, मतलब विकास कार्य इतनी गति से है तो विकास और पर्यावरण दोनों एक साथ चल पाएं, ये एक सबसे बड़ी चुनौती होती है, आप सभी जानते हैं, है ना। विकास और पर्यावरण दोनों एक साथ नहीं चले पा, चल पाते हैं। ये इतना बड़ा चैलेंज बन चुका है कि विकास तो हम करना चाहते हैं, लेकिन विकास करें कैसे, दोनों एक साथ चल ही नहीं पाते हैं, दोनों का एक साथ कोई जुड़ाव ही नहीं है विकास और उसका। तो इस जुड़ाव को बनाने के लिए उत्तराखंड सरकार के द्वारा सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक जारी किया गया है। सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक, उत्तराखंड के द्वारा सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक, ठीक है, ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट अब इसके तहत आपको पता है इस सूचकांक में होगा क्या? आपको पता है लगातार मानवीय हस्तक्षेप बढ़ रहा है, जो मैं विकास की बात कर रहा हूं। ये जो मानवीय हस्तक्षेप है पर्यावरणीय विकास के साथ जुड़े। पर्यावरणीय विकास का मतलब है वहां की मिट्टी, वहां के वन, वहां की हवा, हवा वहां के जल। देखिए मैं उत्तराखंड सबसे ज़्यादा गया हूँ, मतलब मुझे जितनी भी मेरी ट्रिप रही है उन ट्रिप्स में सबसे ज़्यादा मैं उत्तराखंड गया हूँ, ठीक है। अब उत्तराखंड जब मैं पहले जाता था और अब उत्तराखंड जाता हूँ, बहुत अंतर है। पिछले दस साल में बहुत बड़ा परिवर्तन आया उत्तराखंड को। मैंने उत्तराखंड को बनते हुए देखा है। दस साल काफ़ी टाइम होता है। 2011 से मैं लगातार कंटिन्यूअस उत्तराखंड जा रहा हूँ और हर साल दो तीन यात्रा, चार यात्रा तो मेरी उत्तराखंड के लिए रहती ही रहती है। तो मैंने उत्तराखंड में बहुत परिवर्तन देखे हैं। इस बार जब मैं गया था, इस बार मैं पूरी प्लानिंग के साथ गया था कि रुद्रनाथ की यात्रा करूंगा। रुद्रनाथ पड़ते हैं, गोपेश्वर के आगे पड़ते हैं। तो जब हम पहुंचे गोपेश्वर तो वहाँ पे इन्वायरमेंट, क्लाइमेट बहुत बदला बदला सा लगा। इस बार मैं बहुत ज़्यादा चिंतित था और जबकि मैं गया कब था, 29 जून के आसपास गया था। 29 जून को मैं बताइए वहाँ पहुँचा और वहाँ का, वहाँ पे टेम्परेचर दिन में धधकती हुई धूप, जैसे उत्तर भारत की धूप होती है ना, दिल्ली की गर्मी, कुछ वैसी गर्मी महसूस हुई। पूरे पहाड़ सूखे हुए, पहाड़ों में बिल्कुल, अब पहाड़ों में इतना बड़े, वहाँ पे हर जगह तो बुलडोजर्स खड़े हैं, हर जगह बड़ी बड़ी मशीनें लगी हुई हैं, मशीनें रोडें काट रही हैं, बड़े बड़े पावर प्रोजेक्ट बन रहे हैं। तो ओवरऑल नदियों का पानी दूषित लगा, नदियों में भी पानी जो है उनमें भी बहुत प्रदूषण देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं पे उत्तराखंड का जो टूरिज्म है, यदि उसको इको टूरिज्म में परिवर्तित नहीं किया गया तो संकट में पड़ जाएगा। फिर मैं जोशीमठ भी गया। जोशीमठ में जहां पे आपको पता हो ना, आप लोगों ने देखा था, जोशीमठ का नाम बदल दिया गया, ज्योतिर्मठ कर दिया गया, अब उसका नाम चेंज हो गया। वहां पे बहुत सारे मकान धस गए थे। वो जोशीमठ में नरसिंह मंदिर पड़ता है। नरसिंह मंदिर में भगवान जो बद्री है, बद्री विशाल हैं, बद्री विशाल जैसे जो शीत ऋतु आती है ना, उस समय वापस वहीं पर नरसिंह मंदिर पे उनकी टोली आ जाती है। तो नरसिंह मंदिर के पास ही वहीं पर एरिया में वहीं पर भूस्खलन जैसी स्थिति हुई थी। तो वहां पे डेवलपमेंट ने क्या कर दिया है, पहाड़ों को कमजोर कर दिया, पहाड़ों को खत्म कर दिया है। तो जो मानवीय हस्तक्षेपों के कारण से जो इकोलॉजिकल डेवलपमेंट है उसका मूल्यांकन करने के लिए जो है आपका ये सूचकांक पूरा का पूरा बनाया गया है, सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक। इसमें चार चीजों पे ध्यान में रखा जाएगा। ये चार चीजें क्या हैं, एक तो वायु, ठीक है, वायु के साथ दूसरी चीज क्या है, जल, जल, ठीक है, वायु, जल, मृदा और वन। वायु, जल, मृदा और वन।
वायु, जल, मृदा और वन, ये चार चीजें हैं आपकी सकल पर्यावरण, सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक के अंतर्गत वायु, जल, मृदा, वन। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा एक बार ध्यान से समझने की कोशिश करिए। चार पर्यावरणीय कारकों में सुधार की बात की गई है और जो आपका सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक है, ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट है, उसकी बात हम बात करते हैं तो यहां पर इसकी गिरावट देखने को मिल रही है। ठीक है, और इन गिरावट को लेकर के ही 19 जुलाई 2024 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के द्वारा उत्तराखंड सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक को लॉन्च किया गया। ये भारत का पहला राज्य बन गया, ये सूचकांक जारी करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया। इसका उद्देश्य है लिंकिंग इकोनॉमी विद एनवायरनमेंट। ठीक है, या आप समझिए जो राज्य की अर्थव्यवस्था है उसको एनवायरनमेंट के साथ जोड़ना, परिस्थितिकी को अर्थव्यवस्था से जोड़ना, यानी ओवरऑल ये भी बात हो रही है सतत विकास की, ये भी आपकी बात सतत विकास की है और इसमें कोई अतिरिक्त बात नहीं है। प्रो एनवायरनमेंट डेवलपमेंट करना है ना, पर्यावरण को साथ में लेकर के चलना। और यहाँ पे जो पर्यावरण के चार प्रमुख घटक हैं, जल, वायु, वन और मृदा, उसके आधार पर जो है पूरा का पूरा सूचकांक बनाया जाएगा और इसका एक प्रभावी क्रियान्वयन करने के लिए एक प्रकोष्ठ बनाया जाएगा। तो आपका ये पूरा का पूरा सूचकांक डेवलप किया गया है, है ना। इस सूचकांक के तहत आ, सरकार का काम रहेगा कि ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट के तहत आ, जो डेवलपमेंट हो रहा है उससे इनको क्या परिवर्तन हो रहा है, जल को क्या परिवर्तन हो रहा है, मिट्टी को क्या परिवर्तन हो रहा है, वायु को क्या परिवर्तन हो रहा है, वन्य को क्या परिवर्तन हो रहा है, इन परिवर्तनों को जाना जा सके और आने वाले भविष्य में पर्यावरण संरक्षण की दिशा में बहुत तेजी से, बहुत तीव्र गति से काम किया जा सके। तो यहाँ पे जो जानने वाली बात है, पहली चीज, उत्तराखंड पर्यावरण उत्पाद सूचकांक जारी किया है, उत्तराखंड के द्वारा किया गया है। सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक उत्तराखंड ने किया है और भारत का ये पहला राज्य बन गया है जो इस तरीके का कोई भी जो है आपका उत्पाद सूचकांक लेकर के आया है। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे, बहुत सिंपल सी बात है, बहुत ज्यादा इसमें सोचने की जरूरत नहीं है आप लोगों को। ठीक है, चलिए ग्लोबल इंडिया एआई समिट, देखो ये चीज मैं आपको बता भी चुका हूं। पहली बात, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का युग चल रहा है, मैंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत पढ़ाया है और महारिवीजन की क्लास में पढ़ाया है, महारिवीजन के बैचेज में पढ़ाया है। तो वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन ये क्या है आपका, अभी भारत भी अब बहुत तेजी से देखिए कई तीन चार चीजें हैं इस समय जो बहुत तेजी से ग्रो कर रही है। एक तो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री आपको पता होगा, एक स्पेस रिसर्च में हम बहुत तेजी से काम कर रहे हैं, एक डिफेंस सेक्टर पे हम अपने आप को एक्सपोर्ट इकोनॉमी डेवलप कर रहे हैं। भारत भी अब डिफेंस की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है और प्राइवेट सेक्टर डिफेंस में भी आ चुका है। प्राइवेट सेक्टर आपका जो है अंतरिक्ष क्षेत्र के लिए भी अब एफडीआई आ चुका है आपका, है ना। सरकार ने वहाँ पर भी हंड्रेड परसेंट और सेवेंटी फोर परसेंट और जो है आपका फिफ्टी वन परसेंट इस तरीके से सरकार ने वहाँ पर भी प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन कर दिया। वैसे ही कृत्रिम बुद्धिमत्ता, है ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, इस क्षेत्र में भी बहुत तेजी से काम किया जा रहा है, क्योंकि आने वाला भविष्य यही है। आने वाला भविष्य क्या, वर्तमान भविष्य, वर्तमान भी यही है। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने बहुत सारी चीज़ें बदल दी हैं और मैं आपको सही बता रहा हूँ, बहुत सारी सर्विसेज आपकी आने वाले समय इतनी तेजी से नौकरियां जाने वाली हैं, इतनी तेजी से नौकरियां जाने वाली हैं। टेलीकॉलर की जॉब चली जाएगी, देख लीजिएगा, मतलब स्किल्ड जॉब चली जाएंगी। हमें ये लग रहा है कि नॉन स्किल्ड, अभी आप देखिए ग्राफिक्स डिजाइनर का जितना भी जॉब है वो सारा जा रहा है। ग्राफिक्स अब सब एआई बना दे रहा है, जितने बड़े बड़े थंबनेल्स हैं सब कुछ सब एआई बना दे रहा है। एआई को आपको बस बताना भर है। चैट जीपीटी से आप कुछ भी पूछ लीजिए, आपको कोई भी स्क्रिप्ट लिखनी है, कोई भी मेल लिखनी है, कोई भी एप्लीकेशन लिखना है, सब सेकेंडों का खेल हो चुका है। चैट जीपीटी वगैरह के बारे में आप लोग भी थोड़ा बहुत पढ़िएगा जरूर। पढ़िएगा मतलब क्या, सीख लीजिए कैसे एआई का यूज करते हैं। बहुत सारे कोर्सेज एआई वगैरह के हैं ताकि आपको कम से कम अपने जीवन में फ्यूचर में काम आए। अभी आने वाले समय में आप देखिएगा गवर्नेंस के सेक्टर में भी जो सरकारी, आज हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं ना, अभी जल्दी आर्टिफिशियल इंडिया की बात भी करेंगे, है ना। आर्टिफिशियल इंडिया हो जाएगा डिजिटल इंडिया से ज्यादा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़ा हुआ एआई इंडिया, एआई इंडिया। तो वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया और जितने भी लोग एआई से जुड़े हुए लोग हैं, जितने भी हितधारक हैं, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, सभी को एक महत्वपूर्ण मंच प्रदान करता है ये समिट। इसका उद्देश्य यही है कि सहयोग के माध्यम से, नवाचार के माध्यम से एआई के भविष्य को आकार देना, एआई नवाचार में स्वयं को विश्व में अग्रणी देश के रूप में स्थापित करने की भारत की भी महत्वाकांक्षा है। भारत भी चाहता है कि एआई के क्षेत्र में हम विश्व में सर्वोपरि हो जाएं, सबसे आगे हो जाएं, उस दिशा में हम काम कर सकें। तो 3 से 4 जुलाई 2024 को भारत मंडपम नई दिल्ली में, भारत मंडपम, भारत मंडपम नई दिल्ली में 3 से 4 जुलाई भारत मंडपम नई दिल्ली में वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। फिर से एक बार से ध्यान से सुनिए, 3 से 4 जुलाई 2024 को भारत मंडपम नई दिल्ली में वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? केंद्रीय, ध्यान से फिर से समझ लीजिए, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा किया गया। ठीक है, यह भी आपको दिमाग में बैठा के रखना है। किसने किया? केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा किया गया इस शिखर सम्मेलन का आयोजन। किसके द्वारा किया गया? अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा। अश्विनी वैष्णव। ठीक है, अब इसका अल्टीमेट गोल आप सभी को पता है कि हमें क्या करना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करना है, कंप्यूटर क्षमता बढ़ानी है, आधारभूत मॉडल बनाने हैं, डेटा सेट बनाना है, एप्लीकेशन डेवलपमेंट करना है, फ्यूचर स्किल्स बनाना है, स्टार्टअप्स को वित्त पोषण करना है। बहुत सारे लोग जो एआई के क्षेत्र में नए नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं उनको फाइनेंस करने का काम करना है, तो एआई को आगे बढ़ाना है। ठीक है, और इसी दिशा में बहुत तेजी से काम किया जा रहा है। Global partnership on artificial intelligence के क्षेत्र में एक वैश्विक साझेदारी बनाना, बहुहितधारकों को एक जगह पे इकट्ठा करना। 2020 से ये प्रोग्राम आपका चल रहा है और आप सभी जानते हैं एक पूरा का पूरा एक मंच आपका एस्टेब्लिशमेंट किया गया है जो पूरा इसी दिशा में काम कर रहा है। Global partnership on artificial intelligence, मतलब पूरे विश्व के जितने भी प्लेटफॉर्म है सबको एक साथ लेकर के आया गया है। जीपीएआई बोलते हैं इसको, global partnership for artificial intelligence. इसमें पूरे विश्व के सारे देश एक साथ आ रहे हैं, तो इसमें भी बहुत सारे चीजें निर्धारित की जा रही हैं, बनाई जा रही हैं। तो भारत भी इसमें जुड़ा हुआ है और भारत जो है 2024 में जीपीआई का अध्यक्ष के तौर पे, लीड चेयर के तौर पे भारत भी इसमें जुड़ चुका है। लीड चेयर के तौर पे भारत जो है इसमें जीपीआई में जुड़ा हुआ है। ठीक है, अभी वर्तमान में global partnership on artificial intelligence, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, बहुहितधारक पहल के तौर पे आपको इसको लॉन्च किया गया था। अब देखिए इसी को ध्यान में रखते हुए एआई डे भी मनाना चालू कर दिया गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डे भी स्टार्ट किया गया। एआई प्रशंसा दिवस, एआई प्रशंसा दिवस किस लिए? ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जितनी भी प्रौद्योगिकी है उनकी प्रगति, उनके नवाचार पर प्रकाश डालने के लिए एक वार्षिक कार्यक्रम आपका स्टार्ट किया गया। डे इसका है 16 जुलाई को। 16 जुलाई को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए एआई अप्रिसिएशन डे मनाया जाएगा, आर्टिफिशियल एआई प्रशंसा दिवस, ये ध्यान रखिएगा। 16 जुलाई को एआई प्रशंसा दिवस के रूप में मनाना प्रारंभ किया गया। ठीक है, अब एक चीज और ध्यान भी रखिएगा, जो हमारे यूनाइटेड नेशन है, आपको पता है जब भी कोई भी इनोवेटिव चीजें होती है यूनाइटेड नेशन हमारा सबसे आगे रहता है। ठीक है, तो 21 मार्च 2024 को संयुक्त राष्ट्र की महासभा के द्वारा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर ऐतिहासिक प्रस्ताव को अंगीकृत किया गया है, अडॉप्ट किया गया है। ये जब भी current affairs देखो, कभी भी मेंस में क्वेश्चन आता है आपका, प्रीलिम्स में तो चलो ठीक है फैक्ट आएगा, पर मेंस में ये करंट अपडेट करना, ठीक है, मेंस में आपको वैश्विक इंडिया एआई शिखर सम्मेलन भी अपडेट करना चाहिए कि हम ये कार्य कर रहे हैं, एआई प्रशंसा दिवस के बारे में भी बात करना चाहिए, और जनरल असेंबली के द्वारा जो हमारी यूनाइटेड नेशन की संयुक्त राष्ट्र संघ की जनरल असेंबली है उसके द्वारा एक प्रस्ताव लेकर के आया गया और इसको अंगीकृत कर लिया गया। ठीक है, पहली बार ऐसा हुआ है जो महासभा ने किसी उभरते हुए क्षेत्र को विनियमित करने के लिए एक प्रस्ताव को अंगीकृत किया है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, एक प्रस्ताव लाया गया था यूनाइटेड नेशन के द्वारा एआई को लेकर के भी। ठीक है, तो एक तो आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे यूनाइटेड नेशन का प्रपोजल है, एआई प्रशंसा दिवस है आप सभी का, ये आपका ग्लोबल इंडिया एआई समिट है आपका, भारत मंडपम में हुआ, ठीक है, और नई दिल्ली में हुआ, तीन से चार जुलाई 2024 के बीच में हुआ। और इसके बाद जो है ये आपका एक नया सूचकांक आ चुका है, सकल पर्यावरण उत्पाद सूचकांक उत्तराखंड सरकार लेकर के आई है ताकि पर्यावरण को अर्थव्यवस्था से जोड़ा जा सके। एनपीएस वात्सल्य योजना ये बजट में थी और बजट से सरकार जो है इसको लेकर के आ गई है। और इसके बाद ये पेंशन स्कीम है, इसके बाद यूनिफाइड पेंशन अप्रूवल जो है ये सरकार ये स्कीम को भी मंजूरी दे चुकी है, एक अप्रैल 2025 से लागू हो जाएगी। ठीक है, तो ये आपके कुछ प्रमुख current affairs हैं, इनको याद करिए, रटिए, अपने दिमाग पे बैठाइए। जितना भी पढ़ाता जाऊं उतना अपने पास याद कर लेना है। प्रतिदिन आपको मेरे साथ जुड़े रहना है, कंटिन्यूअस में आपको थोड़ा थोड़ा करेंगे तो हम सब कुछ कर डालेंगे। और अभी तक में मैंने सब कुछ पढ़ा डाला है। जो बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आप मेरे साथ सिर्फ current affairs के लिए सुबह मॉर्निंग में टाइम दीजिए, आपको मजा आ जाएगा। आपको current affairs आपका गलत नहीं कराऊंगा, ये मेरा प्रण है और इसी प्रण के साथ मैं आप लोगों से चल रहा हूं। एक सिंगल क्वेश्चन हम नहीं गलत करेंगे। Current affairs के क्वेश्चन आएंगे तो सिर्फ इसी क्लास से आएंगे, ये भी ध्यान रखिएगा। इतना बढ़िया से बहुत सिलेक्टिव चीजें पढ़ा रहा हूं। Current affairs के लिए आपको कहीं घबराने की जरूरत नहीं, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जितना पढ़ाता जाऊं उसको आप लिखते जाओ, अपने नोट्स देखो, जो लोग हैं नोट्स को रिवाइज करो एक से दो बार, और आपको current affairs कभी भी भूलेगा नहीं। ठीक है, चलिए।